Hello friends, once again welcome to our channel The Flavour Feasts. तो आज हम फिर से और एक बार Jackfruit seeds का करी लेके आए हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं Jackfruit seeds का करी, जो कि हम बनाएंगे ड्राई hilsa fish के साथ। तो चलिए देख लेते हैं।
तो दोस्तों आज का हमारा जो डिश है बहुत ही स्पेशल डिश है। इस डिश को बोला जाता है kathal bichi diye nuna ilisher jhol। ये एक बंगाली डिश है। बंगाली में Jackfruit seeds को kathol bichi बोलते हैं और ड्राई hilsa fish को बोलते हैं nuna ilish। तो पहले तो मैंने यहाँ पे दो pieces dry hilsa fish मैंने ले लिया और अभी मैं इसको आराम से क्लीन कर लूँगा। बांग्लादेश रीजन में और वेस्ट बंगाल का भी कुछ रीजन में, स्पेशली नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ये जो ड्राई hilsa fish है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। तो मैंने यहाँ पे जो fish scale है वो निकाल लिया और एकदम क्लीन करके मैंने यहाँ पे प्लेट पे रख दिया। यहाँ पे मैंने Jackfruit seeds लिया है एक बाउल में। Jackfruit seeds बहुत ही हेल्दी होता है, हार्ट डिजीज़ को रोकता है और आपका जो कॉन्स्टिपेशन है उसके अगेंस्ट भी काम करता है। इसमें डाइटरी फाइबर बहुत ज़्यादा रहता है। चार पाँच मिनट अगर पानी में Jackfruit seeds को भिगो के रख देंगे तो इसका जो आउटर लेयर स्किन है उसको निकालना बहुत ही आसान होता है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे हर एक जैकफ्रूट्स के Jackfruit seeds को मैं काट रहा हूँ दो पीसेस में और साथ में जो आउटर स्किन है मैं वो निकाल रहा हूँ, बहुत ही ईजिली निकाल रहा है, इसलिए मैंने पानी में भिगो के रखा था। तो अभी हमने जो ये छिलका निकाला है वो हम लोग फेंक देते, कोई काम का नहीं है। उसके बाद हम लोग Jackfruit seeds जो है काटने के बाद एक बार धो लेते हैं ताकि जो भी डर्ट है वो निकल जाए। दोस्तों अभी हम लोग Pressure cooker में थोड़ा सा नमक और पानी ऐड करके हम लोग तीन व्हिसल लगाएंगे। अगर फ्रेश Jackfruit seeds आप यूज़ कर रहे हो, उसको ड्राई किया नहीं गया तो आप दो व्हिसल से भी काम चला सकते हैं, बट ये थोड़ा सा ड्राई है इसलिए मैंने तीन व्हिसल लगा रहा हूँ। उसके बाद cooker जब अपने आप ठंडा हो जाए, अपने आप प्रेशर निकल जाए, उसके बाद ओपन कर लेना है। तो Jackfruit seeds जो है बहुत ही अच्छे से बॉयल हो जाएगा। उसके बाद जो भी पानी है ड्रेन कर लेना है, इसलिए मैंने पानी बहुत कम यूज़ किया था ताकि जो पानी ड्रेन करेंगे उसका क्वान्टिटी बहुत ही कम हो। बाकी इंग्रेडिएंट्स में मैंने यहाँ पे प्याज लिया, लहसुन लिया, ग्रीन चिली लिया, रेड चिली पाउडर लिया और हल्दी के पाउडर लिया। इसमें इंग्रेडिएंट्स बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए होता है। अभी छः से सात टेबलस्पून सरसों का तेल मैं गरम कर रहा हूँ। सरसों का तेल से ही डिश अच्छा बनता है, तो मैं सजेस्ट करूँगा सरसों का तेल ही यूज़ करने के लिए। उसके बाद जो ड्राई फिश ड्राई फिश का जो पीसेस उसको फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, दोनों तरफ से बीस पच्चीस सेकंड के लिए फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ड्राई फिश के जो पीसेस है वो पिघल सकता है, क्योंकि बहुत ही नरम होता है dry hilsa fish. Fish pieces को फ्राई करने के बाद बचा हुआ तेल में बारीक काटा हुआ एक मीडियम साइज़ का प्याज फ्राई कर लेते हैं, जब तक ना कलर translucent हो जाए। कलर translucent हो गया। अभी यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया एक टेबलस्पून जैसा बारीक काटा हुआ लहसुन और साथ में दो से तीन बारीक काटा हुआ ग्रीन चिली। आप जैसे तीखा खाते हो उस हिसाब से ग्रीन चिली ऐड कर सकते हैं। लहसुन को तीस से चालीस सेकंड भूनने के बाद हम लोग जो बॉयल किया हुआ Jackfruit seed से ऐड कर लेते हैं। साथ में हम लोग ऐड कर लेंगे वन टेबल स्पून जैसा रेड चिली पाउडर और साथ में ऐड करेंगे वन टीस्पून जैसा हल्दी के powder. Red chilli powder optional है, उससे कलर बहुत अच्छा आता है।
अभी छः से सात मिनट के लिए ढक्कन बंद करके हम लोग मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। इस स्टेज में जो मसाला है और Jackfruit seeds को है बहुत ही अच्छे से भूनना है। बीच में एक बार क्या करेंगे, अगर ज़रूरत पड़े तो तीन से चार टेबल स्पून जो पानी ऐड कर लेना है ताकि मसाला जल ना जाए। तो हम लोग देख सकते हैं कि छः से सात मिनट के बाद जो अपना मसाला है बहुत ही अच्छे से भुनना हो गया और साथ में Jackfruit seeds को भी बहुत अच्छे से भून लिया हमने। तो दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे पानी। मैंने यहाँ पे लगभग दो सौ एम एल जैसा पानी ऐड किया। आपको जैसा ग्रेवी चाहिए, पतला या गाढ़ा, उस हिसाब से आपको पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद हम लोग ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद जो फ्राई किया हुआ ड्राई फिश का पीसेस वो ऐड कर लेते हैं और साथ में बीच में से काटा हुआ दो ग्रीन चिली ऐड कर लेते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड करता है। अभी ढक्कन बंद करके पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में पका लेते हैं। तो दोस्तों पाँच से छः मिनट के बाद देख सकते हैं कि जो अपना डिश है बन के एकदम तैयार है, बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है और जो ग्रेवी का जो डेंसिटी वो भी एकदम परफेक्ट है जैसे कि मुझे चाहिए। इस डिश को ट्रेडिशनली स्टीम राइस के साथ खाया जाता है। बांग्लादेश रीजन में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था। अगर आप ड्राई फिश लवर है, स्पेशली हिल Dry hilsa fish का, तो ये ज़रूर ट्राई करना आप। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है डिश और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है, चटपटा है।
तो ये रेसिपी आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना and don't forget to subscribe our channel. Thank you.